आइए आज बनाते हैं Atta Biscuit बेकरी स्टाइल में। बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये घर पर। आज इसे मैंने बनाया है ओटीजी में। ओटीजी नहीं है, कोई बात नहीं, आप इसे कुकर या कढ़ाई में भी बेक कर सकते हैं। तो आइए बनाते हैं ये Atta Biscuit. खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बनाने में सिंपल भी होते हैं। उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, share और चैनल को subscribe ज़रूर करें। Atta Biscuit बनाने के लिए एक मिक्सिंग बोल लें और उसमें डाल दें one third cup caster sugar. देखिए, Caster sugar नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इतना ही पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ इसमें पाँच चम्मच Desi ghee डाल दें। Desi ghee नहीं डालना तो इसकी जगह आप बटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बटर जो हो ना वो सॉल्टेड बटर ना हो, प्लेन बटर का आप इस्तेमाल करें। तो बस इन दोनों चीज़ों को क्या करना है ना, हमने चार से पाँच मिनट लगातार फेंटना है इस तरीके से। ऐसा करने से क्या है, चीनी भी घुल जाएगा और ये फ्लफ़ी हो जाएगा और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा इस तरीके का। चलिए अब इसमें ड्राई Ingredients ऐड कर लेते हैं। Atta Biscuit है तो इसके लिए इस तरीके से एक छन्नी रखें और इसमें डाल दें एक कप गेहूं का आटा। ये जो मेजरिंग कप है ना, ये टू फिफ्टी एम एल का है। एक चम्मच इसमें बेसन डाल दें और इसी के साथ थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल दें। एक छोटा चम्मच इलायची का पाउडर आप आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। बस अब इसे अच्छे से छान लेंगे। अब इसमें एक चुटकी ना नमक डाल दें और इसी के साथ जायफल डाल दें इस तरीके से कद्दूकस करके। जायफल बहुत स्ट्रॉन्ग होता है तो इसलिए थोड़ा सा ही डालें। बस अब इसे भी अच्छे से छान लेंगे। अब क्या है ना, इसको हमने बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है मसलते हुए, क्योंकि इसमें जो हमने घी और चीनी डाला है ना, वो भी आटे के साथ आप अच्छे से मिक्स कर लें। जब इस तरीके से मिक्स हो जाए ना, तब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके हम दूध डालेंगे। अभी मैंने इसमें दो चम्मच दूध डाला है, एक बार डाल के मिक्स कर लेंगे। अगर डो बन जाता है तो ठीक है, नहीं तो फिर थोड़ा सा दूध और डाल देंगे। देखिए अभी थोड़ा कम लग रहा है तो एक चम्मच दूध और डाल दिया है। एक बार फिर से इसे मिक्स कर लेते हैं। अभी भी इसमें कम लग रहा है दूध तो दो चम्मच दूध और डाल रही हूँ। बस अब इसे डालकर भी मिक्स कर लें। देखिए ज़रूरत लगे तो आप एक चम्मच दूध और ऐड कर सकते हैं, लेकिन क्या है ना, इसका हमने एकदम टाइट डो तैयार करना है, यानी कि जो कड़ा आटा होता है ना पूड़ी जैसा, उस तरीके का आटा हमने तैयार करना है, यानी कि पूड़ी के आटे से भी थोड़ा ये टाइट ही होगा। आपको वीडियो में दिख रहा है ना, ऐसा ही आटा हमने तैयार करना है। इसके लिए पूरे पाँच चम्मच मैंने दूध इस्तेमाल किया है। बस इसे थोड़ा सा ना दस पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। उसके बाद क्या है ना, एक बेलन की सहायता से इसे हम बेल लेंगे। देखिए मैं वीडियो को ना बीच में कट नहीं कर रही हूँ, क्योंकि इसको जब आप बेलेंगे ना थोड़ी सी आपको दिक्कत होगी, लेकिन कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आप थोड़ा आराम आराम से इसको बेलते रहें। अगर फैल जाता है तो आप उसको हाथों से इकट्ठा कर लें और इस तरीके से बेल लें। थोड़ा पतला भी कर सकते हैं या इस तरीके से जैसा मैं वीडियो में दिखाई हूँ ना, इतना आप मोटा भी रख सकते हैं। देखिए इस तरीके का इतना मोटा भी आप रख सकते हैं या आप चाहें तो इसे थोड़ा पतला भी कर सकते हैं। बस अब क्या है ना, हमने जिस साइज़ का बिस्किट तैयार करना है उस साइज़ का इसे हम कट कर लेंगे। तो पहले ये किनारे का निकाल देते हैं और फिर से इसे इकट्ठा करके ना हम ऐसे ही बेल लेंगे और बस इस तरीके से फोक की सहायता से होल कर देंगे। ऐसे देखने में तो ये अच्छा लगेगा ही, बिस्किट जैसा लगेगा। तो बस इस तरीके से बीच से कट कर लें। अब छोटा या बड़ा जैसा आप बिस्किट बनाना चाहें ना उतना आप कट कर लें। देखिए बाकी का ये जो आटा है ना इसको भी हम ऐसे ही तैयार कर लेंगे। बस इसी तरीके से सारा बिस्किट तैयार कर लेंगे। अब एक बेकिंग ट्रे लें और उसके ऊपर घी या तेल लगाकर इस तरीके से तैयार कर लें। अब सारे जो बिस्किट्स हमने तैयार किए हैं ना उसे इसके ऊपर रख देंगे। अब इसे हमने बेक करना है। तो बेक करने के लिए अपने ओटीजी को ना 180 डिग्री पर 10 मिनट के लिए गर्म होने को छोड़ दें। जब ओटीजी 10 मिनट तक गर्म हो जाए ना तो उसके बाद ये जो हमने ट्रे तैयार करके रखा है ना उसे इसमें रख कर 180 डिग्री पर हम 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 20 मिनट बाद अपने ओटीजी को 230 डिग्री पर करें और 10 मिनट के लिए छोड़ दें। इतनी देर में ये जो बिस्किट्स हैं ना अच्छे से बेक हो जाएँगे। देखिए ये बिस्किट जो है बहुत ही अच्छे से बेक हो चुके हैं। इस चीज़ को आप कुकर या कढ़ाई में इतने ही देर तक धीमी आंच पर बेक कर सकते हैं ढक कर। देखिए बेक करने का जो समय है ना वो आपके ओटीजी पर डिपेंड करता है। कभी समय कम लगता है, कभी ज़्यादा लगता है। तो इसलिए जैसा कि मैंने 20 मिनट बोला तो आप 15 मिनट में चेक कर लें। अगर हो सकता है कि आपका बेक हो गया है तो फिर उसको 7-8 मिनट के लिए 230 डिग्री पर कर लें ताकि वो अच्छे से ब्राउन हो जाए। बस कुछ चीज़ों का आपने ध्यान रखना है, समय का ध्यान रखना है और बीच-बीच में आप चेक करते रहें। बिल्कुल ये ठंडा भी हो चुका है तो इसलिए बेक करने के बाद ना करीब 40-45 मिनट के लिए आप छोड़ दें। लग रहा है ना लाजवाब। बस अब इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में रखें और जब मन करे आप इसे इंजॉय करें। तो कैसी लगी आज की रेसिपी? उम्मीद करती हूँ बहुत पसंद आई होगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, share और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.